So hello guys welcome back to the channel so guys आज हम लोग देखने वाले हैं जीबीएल में एक बहुत पुरानी मेटा टीम को यूज़ करके देखेंगे हम लोग। तो गाइस आप जानते होंगे, जब सीज़न वन सीज़न टू थे तो वैसी बहुत सारी टीम थी जो बिल्कुल प्योर मेटा थी, जिनको हराना मतलब बिल्कुल ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल था। अब तो फ़िलहाल नए पोकेमोन आ गए तो मेटा रिवोल्यूशनाइज होता रहता है हर सीज़न के अंदर। हर सीज़न में बफ मिलता है। देखो इस सीज़न में जैसे पॉइजन टाइप पोकेमोन बहुत बफ्ड है। पॉइजन जैब स्लज बॉम्ब बहुत से ऐसे मूव सारे बफ्ड हैं। तो पहले ये जो टीम थी, यानी कि वीनस और फ्रोस्लैश और रेजिस्टील ये पहले team season one season two season three इनमें बहुत अच्छी थी। तो आज हम लोग देखेंगे कि अब ये सीज़न एट में कैसा काम करेंगी, क्योंकि पहले तो बहुत अच्छी थी। तो गाइस देखो, मुझे नहीं पता कि अब मैं आपको मेरी कमेंट्री कैसी लगेगी, मैंने कभी भी ऐसी लाइव कमेंट्री नहीं की है, खासकर फास्ट फॉरवर्ड बैटल्स में, ये तो मैं कमेंट्री रिकॉर्डेड बैटल्स ही कर रहा हूँ। मुझे नहीं पता कैसे लगेगी, पर चलो शुरू करते हैं। तो कहा जाए पहले बैटल में अभी हमारा फ्रोस्लैश चला गया शेडो बॉल का एक अच्छा डैमेज करके। वाइन विप से हमने उसको निकाल तो दिया। अब देखो यहाँ पे मैं करूँगा क्या, मैं इसको फार्म करने की सोचूँगा। एक एरियल शील्ड का एरियल शील्ड कर लूँगा हाँ शील्ड करेंगे। इसको अच्छा खासा फार्म करूँगा और स्टील में स्वैप कर दूँगा। ओके, एक एरियल हमने कैच कर लिया। एरियल से कोई डिबफ नहीं होता तो ठीक है, एरियल कैच कर लिया हमने। वो बहुत बढ़िया बात है, लैप्रस है फ्रॉस्ट ब्रेथ के साथ। फ्रॉस्ट ब्रेथ का चार्ज करने का रेट बहुत ज़्यादा कम है। अगर ये आई शार्ड होता तो हमारे लिए दिक्कत की बात होती थी, क्योंकि हर तीन या चार आई शार्ड के बाद एक सर्फ आता, पर अब मेरे फोकस ब्लास्ट के बाद सर्फ आएगा। ओके, तो एक फोकस ब्लास्ट हम लोग और पहुँच जाए, मुझे शील्ड नहीं खर्च करनी, मतलब बाद में अगर उसने एरिया लिस्ट मार दिया, ओ नहीं नहीं नहीं, सर्फ मैं शील्ड करूँगा इसको। ओके, मैं इसलिए शील्ड किया मैंने इसको क्योंकि हो सकता था कि मैं एक या दो एचपी से बच जाता और फ्रोस्ट ब्रेथ देखो अभी फ्रॉस्ट ब्रेथ तुरंत आ गया था, मैं निकल जाता और मैं पूरा डैमेज कर भी नहीं पाता। ओके, यहाँ मुझे फार्म करने की सोच रहा है। ओके, एक फ्लैश करना आ सकती है, पर ये इसको मैं गारंटी देता हूँ ये मैं इसको नहीं निकाल पाऊँगा क्योंकि ये बहुत टैंकी पोकेमोन है। और मुझसे मुझे उम्मीद नहीं की थी कि ये एनर्जी छोड़ेंगे, मुझे कहा था मुझे को फार्म कर लेंगे, पर कोई बात नहीं। अब यहाँ पे एक फ्रेंजी प्लांट मार देते हैं, स्लज बॉम्ब के लिए मेरे पास समय नहीं है, क्योंकि देखो स्लज बॉम्ब एक वाइन ज़्यादा लेता है फ्रेंजी प्लांट से, इसलिए मैं करता क्या हूँ, मैं किसी भी फेरी पॉट टाइप पोकेमोन को अगर मुझे फार्म करना हो तो मैं स्लज बॉम्ब से नहीं फ्रेंजी प्लांट से फार्म करता हूँ। ओके, दूसरे बैटल में जाते हैं। ओके, बैटल स्टार्टिंग लिख के आ गया है मिस्टर रिंटू, मिस्टर रिंटू, हाँ मिस्टर रिंटू लिखा हुआ है, <laughs> वैसे समझा क्या लिखा हुआ है। ओके, अजू लीड, बहुत बढ़िया लीड है हमारे लिए। ओके, स्वैप करते हैं अल्टारिया में, frost breath, oh I am sorry very sorry, Froslass चलेंगे। मुझे फ्रोस्लैश और फ्रॉस्ट ब्रेथ एक से लगते हैं, इसलिए मेरे मुझसे गलती से स्लिप हो गया। तो पाउडर स्नो हम लोग का सुपर इफेक्ट डैमेज कर रहा है, डबल डैमेज। पर यार भैया ड्रैगन ब्रेथ वैसे आप लोग जानते हो खतरनाक मूव है, इसका हम लोग कुछ नहीं कर सकते, हमें शील्ड करना ही पड़ेगा, क्योंकि एक स्काई अटैक देखो निकाल सकता है हमको, और ड्रैगन ब्रेथ दो या चार बार लगेगी बस वो निकालने के लिए।
फ्रोस्लास इतना अच्छा पोकेमॉन है, मैं तो कहूँगा इसको चलो दो शील्ड इसके लिए कुर्बान। कोई टॉक्सिक रोक है मेरे हिसाब से। हाँ ये टॉक्सिक रोक ही है। बहुत बढ़िया बात है टॉक्सिक रोक हमारे लिए, क्योंकि देखो फ्रोस्लैश की गोस्ट टाइपिंग उससे एकमात्र पोकेमॉन बनाती है जो आइस टाइप का, जो फाइटिंग रेजिस्ट करता है। क्योंकि तो आप लोग को लगता होगा कि पोकेमॉन गो में मैं मुझे मुझे भी लगा करता था कि अगर एक टाइपिंग नो इफेक्ट है, दूसरी टाइपिंग सुपर इफेक्टिव है तो आउटकम उसका नॉर्मल होगा। पर नहीं, ऐसा नहीं है। स्क्राफ्टी हो गया, जैसे देखिए स्क्राफ्टी का फाइटिंग टाइपिंग है, वो वीक है साइकिक से, पर डार्क टाइपिंग रेजिस्टेंट है, यही फ़ायदा हो जाता है। पर वो रेजिस्टेंट है, यानी डार्क और फाइटिंग मिला के साइकिक से रेजिस्टेंट है, वही है इसके साथ, ये फाइटिंग से रेजिस्टेंट है। ओके, शैडो बॉल मारेंगे जूमेरिल के ऊपर, मुझे तो लगता नहीं कि जाएगी पूरी, पर इसकी हेल्थ बहुत कम हो जाएगी। ओके, डिसील में स्वैप करेंगे। हम लोग के दोनों पोकेमॉन है, टीम जो पूरी रेजिस्टेड है फेरी से, फेरी पॉइजन कुछ नहीं बिगाड़ सकता हमारा। नहीं है, शायद बिगाड़ सकता है, क्योंकि अगर एक बार स्टील चला गया फिर पॉइजन टाइप पोकेमॉन जरा हमला बोल सकते हैं, क्योंकि अभी नए बफ के साथ पॉइजन फैंग मार मार के मार मार के डिफेंस कम कर करके कर करके वो लोग हरा सकते हैं, हो सकता है। यार ये कैसा बैटल है, इनविजिबल पोकेमॉन, लगता है ये बहुत बुरा लैग है भैया। अब तक तो मेरा नेट कनेक्शन देखो अच्छा है, कोई वीक कनेक्शन का भी नहीं रहा है। सामने वाला पोकेमॉन टॉक्सिक रोक है, मेरे पास वाइब्रेट में चला भी रहा हूँ, मेरी एनर्जी चार्ज भी हो रही है, वो भी मूव अटैक कर सकता है। यार क्या हो रहा है, ये गेम बहुत लैगी लैगी सा है। ओके स्लज बॉम्ब था, जल्दी फ्रेंजी प्लांट मार देते हैं। मुझे नहीं पता कि बैटल कैसा जाएगा, कुछ दिख तो है नहीं रहा है, कुछ समझ आ नहीं रहा है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। Let's see क्या जाता है। देखो अगर मैं ये बैटल हारा तो मैं नहीं जानता, मेरी गलती नहीं, लैग आया था। हेलो हेलो यार भैया गेम स्टक हो गया, गेम अटक गया है। देखो अगर तुम्हें कह रहे हो कि मैंने वीडियो पॉज कर दिया तो नहीं, देखो बारिश गिर रही है, चक्का घूम रहा है, तो मैं इसको फॉल्स क्लोज करके दोबारा खोलूंगा, फिर देखता है बैटल क्या करता है। ओके काश तो हमने खुद को खोल लिया है, वापस हम लोग चले जाएंगे बैटल में। देखो अगर आप कोई भी बैटल हार जाओ, मैंने इसको क्विट कर दिया, कोई सेंस था ही नहीं कि मैं अपने टॉक्सिक रोक, सारे वाले टॉक्सिक रोक से मैं अपना रिस्क लड़ाऊँ। तो अगर आप ऐसा कोई बैटल हो जिसमें लैग हो जाए तो उसको फर्स्ट क्लोज करके दोबारा खोलोगे तो बैटल का चल रहा होगा तो आप दोबारा बैटल कर सकते हो। ये भी बहुत बढ़िया लीड है। देखो जैसे मैं क्या करता है, मैं हमेशा डबल फार्म करता हूँ फ्रेंजी प्लांट, फिर मारता हूँ। अब मैं डबल फ्रेंजी प्लांट मारूंगा, देखो उनका ज़्यादा ऑप्शन है नहीं, या तो तुम शील्ड करो, दोनों शील्ड दो हमको अपने, या तो तुम एक बार फ्रेंजी प्लांट खाओ फिर बाकी फार्म हो, क्योंकि चार रजिस्टर्ड है, फार्म कर सकते हैं। ओके डबल फ्री टीम बढ़िया लग रही है। स्लश बॉम्ब के लिए जाएंगे, क्योंकि अगर इसने शील्ड नहीं किया तो मुझे वन हिट के ओ चाहिए, frenzy plant one hit K O नहीं करेगा। रेजिस्टील तो वैसे भी है, ice beam, play rough, moon blast, कुछ भी हो, हाइपर बीम भी हो, सब रजिस्टर्ड है। ओ ये हिटमॉन चैनल, चलो कोई हमारे पास दो शील्ड्स हैं, फ्रोस्ट फ्लैश ही पीछे है, एक शैडो बॉल काफ़ी होगा इसके लिए। हाँ आइस पंच था, नहीं शील्ड करना चाहिए था। फोकस ब्लास्ट ले जाएंगे, आउट तो इसको पूरा ये नहीं करेगा, एक दो एचपी बचेगी। हाँ देखो एक दो एचपी बच गई। वीनासॉर को मैं डालता हूँ अंदर, शाम हो जाएगा, चलो हो गया, बहुत बढ़िया। तो गाइस ज़्यादा तुम लोग बढ़िया जा रहे हैं हम लोग। आगे देखते हैं अपोनेंट कौन है हमारा, ग्रेनिंजा। हाँ ग्रेनिंजा कैप एस सेवन।
तो देखते हैं इसके विगली टफ बहुत बढ़िया। मैंने सुना था कि यूरोप के अंदर जो यूरोप में जो प्लेयर्स हैं, उनकी जो जी बी एल मैचअप्स है, उनकी स्टार्टिंग बहुत विगली है। यहाँ तो इंडिया में बहुत विगली विगली सा है। देख के लग नहीं रहा कि पॉइजन टाइप बफ हुए थे। तो खैर स्टील है ये मेटल मेटल क्लॉ के साथ है। ये अच्छी बात है हम लोगों के लिए, अगर लॉकडाउन का होता तो हमारी टीम को दिक्कत हो जाती। वीनस तो जैसे ही जाने वाला है, सारे उसके रजिस्टर्ड है। रेजिस्टील बार बार focus blast focus blast focus blast मारता रहता। पर यहाँ इसके पास फोकस ब्लास्ट है, चलो। पर यहाँ पे मेटल क्लॉ है। ओ, ये अटैक नहीं कर रहा। लैग हो रहा है कि हमको फंसा रहा है। तो जो लोग नहीं जानते, ये भी एक तरीका होता है थोड़ी देर अटैक ना करने का, जिससे सामने वाले की काउंटिंग गड़बड़ हो जाती है। क्योंकि देखो, मैं हो गया, अभी बहुत से जो बहुत कह सकते हो कि एक्सपीरियंस प्लेयर होते हैं, वो मूव काउंट करते हैं कि अभी एक मूव आया, फिर दूसरा मूव आएगा, फिर तीसरा मूव आएगा। ऐसे करने से काउंटिंग थोड़ी गड़बड़ हो जाती है, तो इसलिए मूव कैच करने में मुश्किल होती है। तो अब देखते हैं। देखो, होता ये कि अगर सामने वाला लैग कर रहा होता है तो आपका मूव भी लैग करता है, और सामने वाले का अगर आप जानना चाहते हो कि लैग कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो देखो आप उसका लास्ट पोकेमॉन बहुत देर बाद निकलेगा। क्योंकि देखो, अगर गेम लैग नहीं कर रहा होता है तो नॉर्मली ऑटोमेटिक होता है पोकेमॉन गो का, वो तुरंत अपना लास्ट पोकेमॉन फेंक बाहर फेंक देता है, वो सेकंड नहीं लगाता बिल्कुल भी। अगर देर लगाए तो समझ जाओ कि सामने वाला लैग कर रहा है। तो गाइस ये बैटल में जीत गए। वो बैटल जो मैं लैग से हारा था उसको मैं काउंट नहीं कर रहा इसमें, तो मैं एक बैटल और खेलूंगा, एडिशनल बैटल। देखते हैं ये बैटल क्या जाता है। असलान, मैं सॉरी मैं नाम नहीं पढ़ पाया उसका। तो देखते हैं। ओ ये भी लैग ना करे प्लीज़ यार। क्या भैया यार, ये बैटल था एक। चलो कोई नहीं गाइस। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलना और चैनल सब्सक्राइब कर दो गाइस। और ऐसे बैटल वीडियोस के लिए और टिप्स और ट्रिक वीडियो के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो।